तो भाइयों, आज हमारे पास Mahindra Thar का न्यू मॉडल जो कि व्हाइट कलर में अवेलेबल हो गया है एंड ये कार कंप्लीटली हमें 4x4 के ऑप्शन के साथ भी मिल गई है। इस पर्टिकुलर कलर में पहले सिर्फ रेयर व्हील ड्राइव के ऑप्शन ही अवेलेबल थे, बट अभी जो है इसमें जो है एड ऑन हो गया है 4x4 के ऑप्शंस भी एंड ये व्हाइट कलर इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा सूट भी कर रहा है। तो इस वीडियो में हम इस कार का कंप्लीट डिटेल रिव्यू करने वाले हैं, कार के प्राइस क्या क्या रखे गए हैं, कार के Interior, Exterior एंड सभी फीचर्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो सभी डिटेल्स के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस कार के प्राइस को लेके। तो इस कार के बेस मॉडल के प्राइस यानी कि फोर बाई टू वाले मॉडल के प्राइस रखे गए हैं 11.25 lakh rupees ex showroom price. And ये पर्टिकुलर मॉडल जो आप देख रहे हैं ये इसका Top Model है जो कि व्हाइट कलर के साथ है, फोर बाई फोर मॉडल आप देख रहे हैं। तो इस पर्टिकुलर मॉडल के प्राइस है 15.75 lakh rupees ex showroom price and ये डीजल वाला मॉडल देख रहे हैं आप। बाकी ये कार हमें पेट्रोल ऑप्शन के साथ भी अवेलेबल जरूर देखने को मिल जाएगी। अभी मेनली बात कर लेते हैं गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो इस गाड़ी के अंदर हमें मिलता है 2.2 लीटर का 4 cylinder M hawk diesel engine जो कि पावर जनरेट करता है 130 bhp की एंड 300 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। तो काफी पावरफुल इंजन इसके अंदर रहने वाला है। 6 स्पीड गियर बॉक्स के मैनुअल ट्रांसमिशन एंड ऑटोमेटिक के ऑप्शन के साथ भी अवेलेबल जरूर मिल जाता है। बाकी जो इसके फोर बाई टू वाला मॉडल है उसके अंदर हमें 1.5 लीटर का डीजल इंजन मिलता है, वो पावर भी थोड़ी कम जनरेट करता है ऑफकोर्स, बट ये इसका फोर बाई फोर वाला मॉडल है तो इसके अंदर पावर ऑफकोर्स हमें ज्यादा ही मिलती है। कार की ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में बात करूं तो इस कार की ग्राउंड क्लियरेंस रखी गई है 226 एमएम की, जो कि इस कार को इंडियन रोड्स के हिसाब से परफेक्ट तो बनाता ही है एंड एक प्रॉपर ऑफ रोडर कार भी बनाता है। बाकी 2450 एमएम का इसका व्हील बेस है जिसकी वजह से अंदर थोड़ी कमी जरूर रह जाती है, बट यहाँ पर अगर 5 डोर अगर आ जाते तो काम बन जाता, बट कंपनी ने उसके बारे में भी सोचा है तो उसको भी कंपनी जल्द ही लॉन्च कर देगी। बात करूँ इस कार की सेफ्टी के बारे में तो दो एयरबैग इस कार के अंदर हमें मिलते हैं एंड दो एयरबैग होने के बावजूद भी इस कार ने ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट में 4 स्टार की रेटिंग अचीव की थी। गाड़ी के अंदर हमें सभी बेसिक फीचर मिल जाते हैं, टीपीएमएस जैसे फीचर मिल जाते हैं, एबीएस विद ईबीडी मिल जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है, हिल होल्ड कंट्रोल मिल जाता है, ईएसपी मिल जाता है एंड हिल डिसेंट कंट्रोल जैसे सभी फीचर्स तो मिलते ही हैं। और इस कार की बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी तगड़ी रहने वाली है, तो इस कार के ऊपर हम ट्रस्ट कर सकते हैं और अज्यूम कर सकते हैं कि ये कार काफी हद तक सेफ ही रहने वाली है। बाकी गाइस अभी मेनली बात कर लेते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर लुक के बारे में। शुरुआत करते हैं सबसे पहले कार के फ्रंट लुक से। तो फ्रंट लुक कार के काफी ज्यादा एग्रेसिव बना दिए गए हैं। कार पूरी एकदम बॉक्सी लुक के साथ आने वाली है एंड यहाँ पर एकदम रॉ नेचर वाली फील को मेंटेन किया गया है। फ्रंट साइड आपको ब्लैक्ड आउट ग्रिल मिल जाती है, हेलोजन के अंदर आपको इसके हेडलैम्प का सेटअप मिल जाता है, हेलोजन में आपको इंडिकेटर मिल जाता है एंड एलईडी डीआरएल्स भी यहाँ पर दिए गए हैं। ऑफकोर्स ब्लैक कलर का इसका बम्पर मिल जाता है, फॉग लैम्प मिल जाता है हेलोजन के अंदर ही, और इसके बोनट के ऊपर ये हिंजेस दिए गए हैं जो कि इसकी रॉ नेचर वाली फील को एकदम मेंटेन रखते हैं। बाकी इसकी बड़ी बड़ी क्लैडिंग्स जो बाहर को निकली हुई हैं जिसकी वजह से इसकी रोड प्रेजेंस काफी ज्यादा निखर कर आती है। राउंड शेप में इसके हेलोजन हेडलैम्प रहने वाले हैं, महिंद्रा की बैजिंग मिल जाती है, कोई भी लोगो यहाँ पर नहीं दिया गया है। फ्रंट बम्पर के ऊपर ये थार की बैजिंग मिल जाती है और इसका बम्पर भी काफी स्ट्रॉन्ग है, इसके ऊपर आप किसी बच्चे वगैरह को बिठाएँगे तो भी ये टूटेगा नहीं। बाकी इसका बोनट एकदम काफी तकड़ा सा दिया हुआ है और ऊपर से अभी तक थार आपने सिर्फ ब्लैक कलर के अंदर ही देखी होगी एंड व्हाइट कलर में इस कार का और भी ज्यादा तकड़ी रोड प्रेजेंस निकल कर आती है। एंड ओवरऑल कुछ फ्रंट लुक कार के कुछ टाइप के निकल कर आते हैं। बात करते हैं अभी गाड़ी के साइड लुक के बारे में। तो साइड की तरफ चलते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको बड़ी बड़ी मडगार्ड मिल जाती हैं, क्लैडिंग काइंड ऑफ आप इसे कह सकते हैं। एंड क्लैडिंग के ऊपर ही आपको फ्रंट क्लैडिंग के ऊपर यहाँ पर आपको इंडिकेटर की प्लेसिंग मिल जाती है। कोई भी ओ आर वी एम के ऊपर आपको इंडिकेटर की प्लेसिंग नहीं मिलती है। एम हॉक की बैजिंग मिल जाती है, एंटीना मिल जाता है इधर की साइड ही साइड की तरफ ही। बाकी यहाँ पर आपको सी एट के टायर दिए हुए हैं एंड अलॉय व्हील का डिज़ाइन आप देख सकते हैं जो कि पहले जैसा ही है, कोई भी चेंज नहीं रहने वाला, कोई भी वाइट कलर की बैजिंग वगैरह भी नहीं है। आर एटीन इंचज़ में इसके अलॉय व्हील का साइज रहने वाला है, प्रोफाइल हाई प्रोफाइल टायर रहने वाले हैं एकदम एंड ऑल टेरेन टायर है, किसी भी रोड पर एंड स्नो वाली रोड पर भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। यहाँ पर ये एम हॉक की बैजिंग है, यानी कि डीजल इंजन इसके अंदर लगा हुआ है। बाकी बड़े बड़े इसके ओ आर वी एम मिले गए हैं जो कि इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल में रहने वाले हैं, बट ऑटो फोल्डिंग के फंक्शन के साथ ये नहीं मिलते हैं। डोर हैंडल भी इसका ब्लैक आउट फिनिशिंग के साथ ही दिया हुआ है, कोई बॉडी कलर डोर हैंडल यहाँ पर नहीं मिलते हैं ऑफकोर्स। एंड यहाँ पर इंटीरियर इसका कंप्लीटली ब्लैक्ड आउट फिनिशिंग के साथ रहने वाला है और अंदर बैठ के एकदम रगेड वाली फील आने वाली है इसके अंदर बैठ के। बाकी गाइस इंटीरियर में बैठ के अभी इस डिटेल में बाद में बात करते हैं, उससे पहले बात कर लेते हैं गाड़ी के रेयर लुक के बारे में। तो रेयर से देखने में कार काफी ज्यादा तगड़ी लगती है। ये ऊपर से ये ब्लैक कलर की रूफ लग रही है एंड नीचे की साइड व्हाइट कलर आ रहा है, तो एकदम डुअल टोन वाली फिनिशिंग आ रही है। साइड का पीछे वाला ग्लास जो है और बड़ा हो सकता था, क्योंकि पीछे की साइड जो है अगर बंदा बैठता है तो थोड़ा क्लोस्ट्रोफोबिक फील हो सकता है। बट अगर आपको उससे प्रॉब्लम है तो आप इसका कन्वर्टेबल वाला मॉडल ले सकते हैं, वो आपके लिए एकदम बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। बाकी इसके रेयर लुक के बारे में बात करते हैं तो रेयर के लुक के इसके एकदम बॉक्सी स्क्वायर डिजाइन इसका एकदम रहने वाला है। मेन हाईलाइटेड पॉइंट है इसका भाई पीछे ग्लास एंड ये टायर जो कि पीछे की साइड लगा हुआ है अलॉय व्हील के साथ ही। पीछे वाले मिरर पर आपको डिफॉगर मिल जाता है, वाइपर वॉशर यहाँ पर नहीं है। एलईडी में आपको टेल लैंप मिल जाते हैं, थार की बैजिंग अंदर की साइड है, रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं, नॉन फंक्शनिंग में रहने वाले हैं। इंडिकेटर की प्लेसिंग आपको ब्रेकिंग लाइट के साथ ही रहने वाली है। दो पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, ब्लैक कलर का बम्पर रहने वाला है। पीछे का बूट स्पेस चेक करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ इतना बूट स्पेस मिलता है, यानी कि दो बैग आप आराम से यहाँ पर आ जाएंगे, कुछ ज्यादा स्पेस यहाँ पर नहीं बचता है। बाकी टूल किट वगैरह यहाँ पर प्रॉपर मिल जाती है। इंटीरियर में जाने से पहले इसकी चाबी देखेंगे तो कुछ टाइप का इसका की सेटअप मिलता है, lock unlock and beep alarm वाला फीचर मिल जाता है। फ्लिप की सेटअप ये कंप्लीटली रहने वाला है एंड दोनों ही चाबी आपको सेम ही मिलती हैं। तो ओवरऑल इस गाड़ी का एक्सटीरियर लुक तो कुछ टाइप के रहने वाले हैं। अभी गाइस मुझे आप कमेंट करके बताइएगा एक्सटीरियर लुक इस गाड़ी के कैसे लगते हैं। चलते हैं गाड़ी के अभी इंटीरियर की तरफ एंड चेक करते हैं इंटीरियर में आपको क्या-क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो इंटीरियर इसका एकदम डार्क रहने वाला है, ब्लैक डॉट फिनिशिंग के साथ, जैसे कि मैंने आपको बताया। यहाँ पर आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाता है, स्टीयरिंग माउंटेड सभी कंट्रोल मिल जाते हैं। चाबी को ही आपको इंस्टॉल करना होगा अंदर की साइड, कोई भी engine push start stop button यहाँ पर नहीं दिए गए हैं। डोर देखेंगे तो यहाँ पर आपको डोर भी कंप्लीटली ब्लैक आउट फिनिशिंग के साथ मिलता है। डोर ओपनर इसका ब्लैक आउट है एंड यहाँ पर इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल ओ आर वी एम मिल जाते हैं एंड ऑटो फोल्डिंग के फंक्शन के साथ यहाँ पर नहीं मिलते हैं। बॉटल होल्डर मिल जाता है विद छोटा सा मैगजीन होल्डर काइंड ऑफ है ये एंड सॉफ्ट टच मटीरियल नहीं है, कंप्लीटली हार्ड प्लास्टिक मटीरियल ही यहाँ पर लगा दिया गया है। एसी वेंट इसके राउंड शेप में है, हाइट एडजस्टेबल इसकी सीट्स रहने वाली है, रिक्लाइनर ऑप्शन के साथ ही मिल जाती है कंप्लीटली। बाकी fabric plus leatherette seat upholstery मिल जाती है।
Car ऊंची है इसलिए कार के अंदर में साइड स्टेप मिल जाता है। बाकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसका एनालॉग प्लस डिजिटल में दिया हुआ है। स्टीयरिंग माउंटेड सभी कंट्रोल मिल जाते हैं। सिक्स स्पीकर इस गाड़ी के अंदर रहने वाले हैं। सेवन इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, जिसके अंदर हमें Android Auto and Apple CarPlay wired connectivity के साथ मिलता है। वायरलेस कनेक्टिविटी इसके अंदर नहीं मिलती है। बाकी आगे वाली सीट का कंफर्ट काफी बढ़िया रहने वाला है। वॉइस कमांड के फीचर्स मिल जाते हैं, ब्लूटूथ से आप कनेक्ट कर सकते हैं एंड नेविगेशन वगैरह के सभी फीचर इसके अंदर ही शो हो जाते हैं। टीपीएमएस के फीचर भी इसी के अंदर शो हो जाते हैं। बाकी पीछे की साइड जो एंट्री करेंगे आप, यहाँ पर आगे वाली सीट को जो रिक्लाइन करने के बाद जो है यहाँ से आप एंट्री ले सकते हैं पीछे की साइड, आगे को भी स्लाइड हो जाती है सीट। बाकी पीछे की साइड का कंफर्ट देख सकते हैं आप, दो बंदे आराम से बैठ जाएंगे यहाँ पे, चौथा या तीसरा बंदा ना बिठाएं क्योंकि यहाँ पर स्पेस इतना है नहीं। एंड काफ़ी कंजस्टेड सीट ये काइंड ऑफ लगती हैं। मैट वगैरह जो है इसकी एक्सेसरीज में लगाई गई हैं। बाकी ऊपर की साइड ही जो है ये रहने वाला है, सीट बेल्ट वगैरह प्रॉपर मिल जाती हैं। एंड ग्लास जो है वो थोड़ा पतला है, ऊपर की साइड आपको स्पीकर वगैरह मिल जाते हैं एंड ट्विटर्स भी दिए हुए हैं। एंड यहाँ पर आपको लाइट मिल जाती है, एक एलईडी लैंप दिया हुआ है एक। बस कंफर्ट तो काफ़ी अच्छा खासा है, बट दिक्कत एक है कि यहाँ पर थोड़ा स्पेस की कमी है, तो फाइव डोर थार में वो कमी भी पूरी हो जाएगी। तो भाई अगर आप भी कोई कार देख रहे हैं अट्ठारह लाख के बजट में, एक proper off roader car and एक पावरफुल मशीन, तो ये कार आपके लिए एकदम बेस्ट ऑप्शन हो सकती है। अभी गाइस आप मुझे कमेंट करके बताएगा कि अगर आपका बजट अट्ठारह लाख का है तो आप कौन सी कार लेना पसंद करेंगे। वैसे तो इस गाड़ी का प्रॉपर कंपटीशन अभी तक है नहीं इंडियन मार्केट में कोई भी। तो भाई अभी आप मुझे कमेंट करके बताएगा थार का व्हाइट कलर आपको कैसा लगा। और गाइस अगर आप इस कार को लेने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आपको कोई फ्रेंड इस कार को लेने के बारे में सोच रहा है तो इस वीडियो को अपने दोस्त के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी गाइस ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाता रहता हूँ, तो मेक श्योर आप चैनल से कनेक्ट रहेगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। तो मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।